Pandit vishnu narayan bhatkhande ji का जीवन परिचय। Pandit vishnu narayan bhatkhande जी का जन्म 10 अगस्त 1860 को हुआ था। कब हुआ था Pandit vishnu narayan bhatkhande जी का जन्म? 10 अगस्त 1860 ईस्वी में Pandit vishnu narayan bhatkhande जी का जन्म हुआ था। बचपन से ही पंडित जी को संगीत में बहुत रुचि थी। पाठशाला में अनेक पुरस्कार उनको प्राप्त हुए थे। आगे चलकर बीए एलएलबी पूरा करके कुछ साल उन्होंने वकालत भी की, माने बैचलर ऑफ आर्ट्स किए, एलएलबी किए। जैसे जो वकील बनता है ना उसको एलएलबी करना पड़ता है, तो बीए एलएलबी किए और एलएलबी, बीए एलएलबी करके कुछ समय तक उन्होंने वकालत भी किया। लेकिन उनका जो इंटरेस्ट था ना, उनकी रुचि जो थी ना, वो संगीत के प्रति ज़्यादा था। तो झुकाव संगीत के प्रति बार-बार आ जाता था। तो उन्हें लगता था, मन में एक क्षोभ टाइप लगता था वकालत करने में। अंततः उन्होंने क्या किया, अपने संगीत के प्रति बढ़ती हुए लगाव को देख करके 1884 में, यानी 1884 में पंडित राव जी बुआ बेलबागकर के पास चले गए संगीत के शिक्षा ग्रहण करने के लिए। 1884 में वो कहाँ चले गए? पंडित राव जी बुआ बेलबागकर के पास चले गए। पंडित राव जी बुआ बेलबागकर के पास चले गए। इनके पास उन्होंने ध्रुपद, धमार की तालीम पाई। तो क्वेश्चन आ सकता है कि ध्रुपद धमार की तालीम Pandit vishnu narayan bhatkhande ने किनसे प्राप्त किया? तो आंसर होगा कि ध्रुपद धमार की तालीम Pandit vishnu narayan bhatkhande जी पंडित राव जी बुआ बेलबाग बागकर से प्राप्त किया। तो ध्रुपद धमार की तालीम पंडित राव जी बुआ बेलबागकर से प्राप्त किया।
कब किया? तो अठारह सौ चौरासी में किया। इसके बाद बल्लभ दास दामूल जी से इन्होंने सितार भी सीखा। ध्रुपद धमार तो सीख लिया पंडित राव जी बुआ बेल बागकर से, उसके बाद सितार का ज्ञान भी प्राप्त किया। अब सितार किनसे सीखा? तो बल्लभ दास दामूल जी से। तो पहले गुरु तो हो गए ये पंडित राव जी बुआ बेलबागकर, जिनसे इन्होंने संगीत पे ध्रुपद धमार को सीखा। उसके बाद सितार बजाने के लिए सीखा। तो सितार जो था ना, वो जो सिखाएं उनके गुरु जी का नाम बल्लभ दास दामूल जी था। इसके बाद तो pandit vishnu narayan bhatkhande जी ने अपना संपूर्ण जीवन संगीत को ही समर्पित कर दिया, माने पूरा ध्यान संगीत पर लगाना शुरू कर दिया। 1890 के आसपास संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ तथा शास्त्र आधार, जिसको शास्त्राधार भी बोलते हैं, 1890 के आसपास संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ तथा शास्त्राधार के प्रति उनकी जिज्ञासा जागृत हुई। कब हुई? संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ तथा शास्त्राधार के प्रति उनकी जिज्ञासा कब जागृत हुई? तो 1890 में। सोचिए, उनका जन्म कब हुआ था? 10 अगस्त 1860 को, और 30 साल हुआ 1860 के बाद 70, 80 और 90। तो 1890 के आसपास इन्होंने संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ और शास्त्राधार के प्रति इनकी जिज्ञासा जागृत हुई 30 साल में जब ये थे तब। तब इन्होंने क्या किया कि पूरे भारत भ्रमण करके सखोल अध्ययन किया, पूरे भारत का भ्रमण किया और सखोल अध्ययन किया। इसके परिणाम स्वरूप 1905 ईस्वी में उन्होंने लक्ष्य संगीत नामक संगीत कला के प्रति संस्कृत ग्रंथ लिखा। तो 30 साल जब हुआ और इनका जब संस्कृत में संगीत का जब इच्छा जागृत हुई तो 1890 ईस्वी में इन्होंने संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ और शस्त्राधार के प्रति जिज्ञासा जागृत हुई। तो जब जिज्ञासा किसी इंसान को जब जागृत होता है तो उसमें वो मन लगाता है सीखने के लिए, तो सीखें। और इस प्रकार से संगीत विषय के संस्कृत ग्रंथ और शस्त्राधार में इन्होंने पारंगता हासिल कर ली, मतलब महारत हासिल कर ली। और उन्होंने पूरा भारत भ्रमण करके सखोल अध्ययन किया, मैंने हर जगह अध्ययन किया। और 1905 में, मतलब 1890 में शुरू सीखना शुरू किया और 10 साल तो उन्नीस सौ और पाँच पंद्रह, मैंने पंद्रह साल के बाद, मैंने अठारह सौ नब्बे के पंद्रह सौ, अ, पंद्रह साल के बाद, मैंने 1905 ईस्वी में इन्होंने इतना सीख लिया कि एक ग्रंथ लिख लिया संस्कृत में, लक्ष्य संगीत नाम था उस ग्रंथ का नाम क्या था? लक्ष्य संगीत। तो उन्होंने लक्ष्य संगीत नामक संगीत कला के प्रति संस्कृत ग्रंथ लिखा। इस भ्रमण के दौरान 1906 में, माने एक साल के बाद 1906 में मन रंग वंश के मोहम्मद अली से उन्होंने 300 से ज़्यादा गायन की ध्वनि मुद्रिकाएं प्राप्त की। माने भ्रमण जब कर रहे थे तो भ्रमण करने के दौरान 1906 ईस्वी में इनकी मुलाकात हुई मोहम्मद अली से। मोहम्मद अली नाम है, मोहम्मद अली। तो मोहम्मद अली से 1906 ईस्वी में वो किस वंश के थे? मोहम्मद अली मन रंग वंश के थे। जैसे कोई कहता है कैसे अकबर किस वंश का था? मुगल वंश का था, समझ गए ना। कोई कहता है सैयद वंश का था, अलग अलग। तो इसी तरह से मोहम्मद अली का वंश क्या था, खानदान कौन, किस खानदान के थे? तो मनरंग वंश के थे। तो मनरंग वंश के मोहम्मद अली से 1906 में इन्होंने 300 से ज़्यादा गायन की ध्वनि मुद्रिकाएं प्राप्त की। इन ध्वनि मुद्रिकाओं को उन्होंने ध्यान से सुनकर उनका मनन चिंतन किया। तानसेन परंपरा के गायक रामपुर के नवाब के पास भी उन्होंने धमार की तालीम पाई। माने तानसेन परंपरा के गायक एक थे रामपुर के नवाब, उनके पास भी ये गए और वहां से धमार की तालीम पाई। इतनी भारी मात्रा में मिली तालीम, मनन, चिंतन और संगीत के प्रति लगाव के कारण उन्होंने हिंदुस्तानी संगीत पद्धति नाम से चार अभ्यासात्मक ग्रंथ लिखे।
मैंने हर जगह सीखा और जब इतना सारा सीख लिए तो अपने अनुभव को लोगों तक पहुंचाने के लिए ये क्या किए, एक ग्रंथ लिखें अभ्यासात्मक, कि जिसे पढ़ करके अभ्यास करके लोग कुछ सीखे। और उस ग्रंथ का नाम क्या था? हिंदुस्तानी संगीत पद्धति। तो ये हर जगह तालीम से, मनन चिंतन और संगीत के प्रति लगाव के कारण बहुत कुछ सीखा और सीख करके अपने अनुभव के लिए उन्होंने एक ग्रंथ लिख दिया, जिसे लोग नए नए जो बच्चे जो सीखने वाले हैं उस ग्रंथ को पढ़ करके अभ्यास करके सीख सके। तो उस ग्रंथ का नाम क्या था? हिंदुस्तानी, माने हिंदुस्तानी को बोलते हैं, हिंदुस्तानी लिखा हुआ है, हिंदुस्तानी संगीत पद्धति। संगीत शास्त्र और कला, इन दोनों का संगीत साधक ने विचार करना आवश्यक है। कहने का मतलब क्या है कि जो संगीत सीखता है तो संगीत शास्त्र और कला दो चीज होते हैं, एक संगीत शास्त्र है और एक कला है। इन दोनों का साधक जो होते हैं, जो संगीत सीखते हैं उसको संगीत साधक कहते हैं। उन दो, इन दोनों को विचार करना जरूरी है। माने संगीत शास्त्र के ऊपर भी ध्यान दीजिए और कला का भी ध्यान दीजिए, तभी एक अच्छा संगीतकार बन सकते हैं। ऐसा उनका कहना था। माने किनका कहना था? Pandit vishnu narayan bhatkhande जी का कहना था। राग चर्चा से विद्वान कलाकार संगीत साधकों को अच्छा मार्गदर्शन मिल जाता है। माने राग, अलग-अलग राग क्या है, अब उस राग के बारे में चर्चा कीजिए, एक दूसरे के साथ बातचीत कीजिए, वार्तालाप कीजिए, तो उनका कुछ राग में महा, महारत हासिल किए होंगे, आप कुछ अलग राग में महारत हासिल किए होंगे। तो राग के चर्चा करने से विद्वान कलाकार संगीत साधक को अच्छा मार्गदर्शन मिल जाता है। अब आगे है दस थाट पद्धति, यानी कि उसका वर्गीकरण कैसे कैसे बांटा गया है दस थाट पद्धति को। व्यंकट मखी के बहत्तर थाट वर्गीकरण से प्रेरणा लेकर, माने व्यंकट मखी एक कोई व्यक्ति हैं, उनका थाट था, कितना थाट था? बहत्तर, सेवेंटी टू थाट था। तो उन्होंने थाट को जो बांटा था ना बहत्तर भाग में वेंकट मुखी जी ने, उनसे प्रेरणा लेकर उत्तर हिंदुस्तानी संगीत पद्धति को दस थाटों में विभाजित करने का महत्वपूर्ण कार्य Pandit vishnu narayan bhatkhande जी ने किया।
समय के अनुसार राग वर्गीकरण का सिद्धांत भी उन्होंने दिया, लोगों के सामने लाया। माने राग का बांटा कि अलग अलग राग, राग कौन सा राग किसा है, तो राग का वर्गीकरण, राग को अलग अलग भागों में बांटा और उसका सिद्धांत दिया लोगों के सामने। खुद इन्होंने बहुत प्रयास किया, बंदिश सीखी नई नई, और उसके लिए क्रमिक पुस्तक मालिका में निबंध लिखा, जिसको पढ़कर निबद्ध किया। मतलब क्या किया, क्रमित पुस्तक मालिका नाम का एक किताब है, इसमें इनकी द्वारा दी गई अलग-अलग बंदिश का व्याख्या है। खुद तो इस किताब को मंगा करके सीख सकते हैं आप कि अलग-अलग बंदिश क्या क्या है। तो उस किताब का नाम क्या है, क्रमिक पुस्तक मालिका, Pandit vishnu narayan bhatkhande जी के द्वारा लिखा गया किताब है क्रमिक पुस्तक मालिका। तो उस क्रमिक पुस्तक मालिका में इन्होंने निबद्ध किया, निबद्ध किया मैंने डाला, क्या डाला, अलग-अलग बंदिश के प्रकार को। उनके छह भाग आज भी साधक के लिए मार्गदर्शन का काम करता है। माने जो संगीत सीखते हैं ना, उनका छह भाग जो है ना, उन्हें बहुत जरूर सीखना चाहिए। प्रचलित शास्त्र और कला के सम समा संयोग से कलात्मक बंदिशों की देन संगीत जगत को भातखंडे जी ने दी। आज जितना भी प्रचलित शास्त्र हैं, कला है, इनके संयोग करके उनके कलात्मक बंदिश जो रूप दिया गया है ना, उसका देन किसका है, भातखंडे जी ने दिया है। उन्होंने संशोधित की हुई स्वर लिपि पद्धति को आसान नोटेशन पद्धति में बदला, जिसे हम आसान नोटेशन पद्धति के नाम से भी जानते हैं। पंडित भातखंडे जी ने सांगीतिक चर्चा हेतु 1915 से 1925 तक संगीत परिषदों का आयोजन किया। माने सांगीतिक चर्चा हो जिसमें संगीत के बारे में लोगों को नई नई जानकारी मिले, इसके लिए इन्होंने एक संगीत परिषद का आयोजन किया और 10 साल के लिए 1915 से 1925 तक। सांस्थानिक के दरबार में, संस्थानिक के दरबार में गायक वादकों को समुचित करके राग रूप निश्चित करने में इन्होंने बहुत प्रयास किया। कहने का मतलब क्या है, कोई भी संस्था है तो संस्था में जुड़े हुए जितने लोग हैं तो उनके दरबार में जाकर के गायक वादक जो गाने वाले हैं, जो अलग-अलग यंत्र बजाने वाले हैं, उनको समुचित करके एक साथ ले करके राग रूप निश्चित करने में इन्होंने बहुत प्रयास किया। मैंने उन लोगों को सिखाया ताकि वो लोग जब सीखेंगे तभी तो दुनिया के अलग-अलग लोगों को सिखाएंगे।
इस काम में ना बहुत निस्वार्थ भावना से ये सबको सिखाते रहते थे और ये काम में उन्हें बहुत मन लगता था। अच्छा निस्वार्थी कार्य सबको भाता है, वैसे ही संस्थानिक भी भातखंडे जी के कार्य में सम्मिलित होने लगे। संगीत शिक्षण का उपक्रम संस्थान में प्राप्त होने लगा। उत्तर प्रदेश सरकार से कायम स्वरूपी मिली आर्थिक मदद के कारण, अब उत्तर प्रदेश का उस समय जो सरकार था ना, बड़ा प्रभावित हुआ इनके काम को देख करके, तो उन्होंने भातखंडे जी को कुछ आर्थिक मदद किया, मैंने पैसा दिया, और उस पैसे के मदद से भातखंडे जी ने एक कॉलेज बनाया, music कॉलेज। उस कॉलेज का नाम था मॉरिस कॉलेज ऑफ music. और मॉरिस कॉलेज ऑफ music नामक स्वतंत्र संगीत संस्था इन्होंने लखनऊ में स्थापित किया। उत्तर प्रदेश में एक शहर है लखनऊ, जिसको नवाबों का शहर भी कहते हैं। उस शहर में इन्होंने एक music कॉलेज बना दिया, उसको स्थापना किया। उस कॉलेज का नाम क्या था? मॉरिस कॉलेज ऑफ music. इस संस्था के जरिए क्रमवार अभ्यास क्रम बनाकर कॉलेज में आधुनिक पद्धति से ज्ञान आर्जन का काम होने लगा। भातखंडे जी के प्रमुख शिष्य रातंजनकर जी ने उनकी संग्रहित बंदिशें क्रमिक पुस्तक 5 और 6 में प्रकाशित की। माने एक पुस्तक है क्रमिक पुस्तक 5 और क्रमिक पुस्तक 6। तो क्रमिक पुस्तक 5 और 6 में भातखंडे जी के एक चेला थे, चेला बोले तो शिष्य थे, उनका नाम था रातंजनकर। तो रातंजनकर जो शिष्य थे ना, उन्होंने इनके भातखंडे जी के बंदिशों को संग्रहित किया, माने जमा किया और उसे एक पुस्तक का रूप दिया। वो क्रमिक पुस्तक 5 और 6 में प्रकाशित की। पंडित भातखंडे जी की ग्रंथ संपदा कौन कौन है, अगर ये क्वेश्चन आए तो आपको बताना है। मेन मेन जो है, पहला है पंडित भातखंडे जी की ग्रंथ संपदा में पहला है historical survey of Indian music, मतलब भारतीय संगीत के ऐतिहासिक खोज, इसको हिंदी में कहेंगे सर्वे किया। सर्वे करना मतलब उसके छानबीन करना, जानकारी हासिल करना कि इंडियन music, भारतीय संगीत कैसे कैसे तरक्की किया, अपने सफलता के सोपान तक चढ़ा। तो इसका अंग्रेजी किताब है, भातखंडे जी ने अंग्रेजी में लिखा है, उस किताब का नाम है historical survey of Indian music. Indian music याद कीजिए, और हिस्टोरिकल और survey, historical survey of Indian music. दूसरा है कंपैरेटिव स्टडी, जैसे कंपैरिजन होता है तुलना करना, अब कंपैरिजन से कंपैरेटिव बन गया। कंपैरेटिव स्टडी किसका किसका? The system of fifteenth, sixteenth and seventeenth century, माने पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में और सत्रहवीं शताब्दी में संगीत का क्या-क्या स्थिति था उसकी तुलना आज के शताब्दी से की है। उसका इन्होंने ग्रंथ संप-, लिखा है। उस ग्रंथ का नाम क्या है? Comparative study the system of fifteenth, sixteenth and seventeenth century. Question आएगा कि who has written the comparative study the system of fifteenth, sixteenth and seventeenth century, तो आंसर होगा पंडित भातखंडे जी ने लिखा था। तीसरा किताब है इनका अभिनव राग मंजरी, ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। अभिनव राग मंजरी संस्कृत ग्रंथ है। और चौथा है लक्ष्य संगीत, ये भी संस्कृत ग्रंथ है। तो दो अंग्रेजी में लिखे हैं और दो संस्कृत में लिखे हैं। अंग्रेजी में दो लिखे हैं, पहला का नाम है historical survey of Indian music और दूसरा लिखे हैं comparative study the system of fifteenth, sixteenth and seventeenth century. और तीसरा है अभिरव, अभिनव राग मंजरी जो कि संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और चौथा लक्ष्य संगीत, ये भी संस्कृत भाषा में लिखा गया ग्रंथ है। संगीत जगत में जागृति का महत्वपूर्ण कार्य भातखंडे जी ने किया। जागृति माने लोगों में जागरूकता लाने का काम। लोगों में मतलब पहले लोग ध्यान नहीं देते थे संगीत के बारे में, उन लोगों को बतलाएं कि संगीत भी बहुत जरूरी है जिंदगी में सीखने के लिए, तो जागृति लाएं। कौन? भातखंडे जी ने। किसमें, कहाँ? संगीत जगत में। तो संगीत जगत में जागृति का महत्वपूर्ण कार्य भातखंडे जी ने किया। शास्त्रीय जानकारी की ओर विद्यार्थी साधक ने ध्यान देना शुरू किया इनकी कोशिश के कारण। नहीं तो पहले शास्त्रीय जानकारी की ओर कोई ध्यान नहीं देते थे। विद्यार्थी शास्त्रीय सा-, संगीत के बारे में शास्त्रीय जानकारी क्या है, उसके बाद साधक को बताएं, इन सब लोगों को इन्होंने जागरूक किया। अब इस प्रकार से शास्त्रीय जानकारी की ओर विद्यार्थी और साधकों ने ध्यान देना शुरू किया। इस नए संशोधन को इन्होंने सामने लाया। स्वर ताल लिपि बनाकर हजारों बंदिशों को नोटेशनबद्ध करने का बेजोड़ काम इन्होंने किया। अलग-अलग ताल, अलग-अलग स्वर को लिपि बनाए, स्वर लिपि, ताल लिपि को कंबाइंड किया और कंबाइंड करके हजार बंदिशों को नोटेशन बद्ध किया। और इस प्रकार से यह एक अजूबा काम था जिन, जिस, जिस काम को अंजाम किसने दिया? Pandit vishnu narayan bhatkhande जी ने। 19 सितंबर 1936 ईस्वी में मुंबई में वह परलोक सिधार गए। 19 सितंबर 1936 में मुंबई में उनका देहांत हुआ। और जन्म कब हुआ था? 10 अगस्त 1860। 10 अगस्त 1860 को जन्म हुआ था और 19 सितंबर, अगस्त के बाद तुरंत सितंबर आता है, तो 10 अगस्त और 19 सितंबर, तो 19 सितंबर और 1936 में इनका निधन हो गया मुंबई में। तो कितने साल जिए? साठ, अठारह सौ साठ और 40 और जोड़िए तो, अ, दो, अ, उन्नीस सौ हो जाएगा, और 36 उधर जोड़िए तो 40, 50, 60, 70 और 6, 76 साल की उम्र में इनका निधन हो गया। कहाँ पर हुआ? तो मुंबई में हुआ। इस प्रकार से यह थी Pandit vishnu narayan bhatkhande जी का जीवन परिचय और उन्होंने अपने जीवन में जो महत्वपूर्ण काम क्या-क्या किए संगीत से जुड़ा हुआ, उसका परिचय था। उम्मीद है आप इसे अच्छी तरह से समझ गए होंगे। धन्यवाद।